पिछले करीव डेड़ साल से पंजाब की सत्ता से बेदखल चल रहे कॉंग्रेस के तेज तर्रार नेता नवजो सिंग सिद्धू की दशहरे के बाद किसी भी वक्त सत्ता में वापसी हो सकती है मंगलवार को विधान साभा में सिद्धू द्वारा मुख्यमंत्री कैप्टन अमरंदर सिंग की तारेफ किये जाने के बाद दोनों नेताओं के मध्य सत्भाव बढ़ा है और वो द्वार को नवजो सिंग सिद्धू की कैप्टन के फार्म हाउस पर मुलाकात हुई है इस मुलाकात के दोरान सिद्धू की कैबिनेट में वापसी के लिए दो फार्मूलों पर चर्चा हुई है पहले फार्मूले के तहट नवजो सिंग सिद्धू को इस्थानिय निकाय मंत्री के साथ साथ पंजाब प्रदीश कॉंग्रिस कमेटी के कारेकारिय अध्यक्ष के पद की पेशकस की गई है जबकि एक अन्य फॉर्मूले के तहत सिध्धू को स्थानिय निकाय मंत्री के साथ साथ डिप्टी सीम के पद की पेशकस हुई है। हाला कि दोनों ही पक्ष इस मामले में आधिकारिक तोर पर कुछ भी बोलने को तयार नहीं है। सूत्रू के हवाले से पता चला है कि इस दिशा में अगला सत्ता निर्णायक हो सकता है। बता दे कि सिध्धू काफी दिनों से राजिनीती में सक्रिय नजर नहीं आ रहे थे। लेकिन पिछले करीब देड़ साल से पंजाब की सत्ता से बेदखल चल रहे कॉंग्रेस के तेज तर्रार नेता नवजो सिंग सिध्धू की देशेहरे के बाद किसी भी वक्त सत्ता में वापसी हो सकती है। ऐसा सूत्रों के अनुजार पता चला है। बता दें मंगलवार को विधान सभा में सिध्धु द्वारा मुख्य मंत्री कैप्टन अमरेंदर सिंग की तारीफ किये जाने के बाद दोनों नेताओं के मध्य सद्भाव बढ़े हैं और बुद्वार कुनवजो सिंग सिध्धु की कैप्टन के फर्म हाउस पर मुलाकात ह जानकारी सुट्रे उन सुट्रेशों से राप्त है जानकारी पर आपकी क्या रहा है कमिंट बॉक्स में कर दर्री बताएं बाकित अबार जानकारी के लिए बने रहे हैं साथ इस पी अन्लाइन नियूज रूम पर पर